हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Vs Online Tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवा का यहाँ पर फाइनली रिजल्ट जारी हो गया है। सभी स्टेट के यहाँ पर स्टेट वाइज रिजल्ट जारी कर दिया गया है। सो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से ही जीडीएस का रिजल्ट कैसे चेक करेंगे, इसके साथ ही कटऑफ कितना गया हुआ है आप कैसे चेक करेंगे, और दोस्तों आपका नाम यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट पे है या नहीं इसके बारे में भी पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवा का यहाँ पर जो है शॉर्ट लिस्टेड रिजल्ट चेक करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउजर को ओपन कीजिए। सर्च बार पर आकर यहाँ पर आपको जो है जीडीएस ऑनलाइन लिख के सर्च करना होगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो सर्च रिजल्ट में जीडीएस लिखा हुआ यहाँ पर साइट आ जाएगी, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद इस प्रकार से देख सकते हैं डाक विभाग की ऑफिशियल साइट है आपके सामने ओपन हो जाती है। जीडीएस ऑनलाइन इंगेजमेंट की यहाँ पर साइट देखने को मिल जाएगी। इस पेज में आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। GDS online engagement schedule जुलाई 2024 शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स लिखा हुआ आता है, तो इस प्लस के आइकन पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सभी स्टेट का नाम आ जाता है। अब दोस्तों पहले यहाँ पर कुछ स्टेट का नाम जो है जारी किया गया था, फिलहाल आप यहाँ पर देखेंगे तो सभी स्टेट का नाम यहाँ पर जो है जारी कर दिया गया है। तो आप जिस स्टेट के लिए फॉर्म भरे होंगे उस स्टेट के नाम के आगे यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं सभी स्टेट का नाम यहाँ पर आप बारी बारी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप जो है छत्तीसगढ़ के लिए फॉर्म भरे होंगे तो इस प्रकार से आपको छत्तीसगढ़ पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आता है list of short listed candidates, तो आपको इस जो है लिंक पर क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस प्रकार से जो है शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की पूरी लिस्ट है डाउनलोड होकर ओपन हो जाती है। अब यहाँ पर देख सकते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जितने सारे कैंडिडेट का नाम यहाँ पर शामिल किया गया है तो इस प्रकार से देख सकते हैं जनरल कैटेगरी, एससी, एसटी सभी कैटेगरी के यहाँ पर जो है मिक्स सिलेक्शन लिस्ट यानी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की पूरी जानकारी दे रखी है। अब यहाँ पर परसेंटेज की बात करें तो देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो है कैंडिडेट का जो परसेंटेज है स्टार्ट हुआ है। अब यहाँ पर आप परसेंटेज देखेंगे तो जिन कैंडिडेट के यहाँ पर नाइन्टी टू, नाइन्टी थ्री यानी नाइन्टी फाइव से ऊपर उन्हीं सभी कैंडिडेट का नाम इस जो है शॉर्ट लिस्टेड में शामिल किया गया है। अब दोस्तों आपका नाम इस लिस्ट पे है या नहीं वह चेक करने के लिए आप यहाँ पर जो है आसानी से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के सर्च कर सकते हैं। अब सर्च करने के लिए एक बार आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं ऊपर यहाँ पर सर्च का आइकन बना हुआ है, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के सर्च कर दीजिए। अगर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के यहाँ पर आप सर्च करते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आपका रिजल्ट इस प्रकार से सर्च होकर आ जाता है। इसका मतलब आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो गया है। आपको सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर तैयार करके रख लेने हैं। अगर यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के सर्च करेंगे, यहाँ पर जो है रिजल्ट में नॉट रिकॉर्ड फाउंड आता है तो इसका मतलब आपका सिलेक्शन यहाँ पर नहीं हुआ है, आपका नाम यहाँ पर जो है शामिल नहीं किया गया है। तो दोस्तों अगर आपका नाम यहाँ पर शामिल नहीं किया गया है तो आपको अगले लिस्ट का वेट करना होगा। अभी जो है और लिस्ट आने वाले हैं।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप सभी स्टेट की जीडीएस का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। शॉर्ट लिस्टेड में आपका नाम है या नहीं उसे आप चेक कर पाएंगे। अगर आपका नाम शॉर्ट लिस्टेड पे आता है तो आपको सारे डॉक्यूमेंट पहले से रेडी करके रख लेना होगा। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय जाकर आपको वेरीफाई करा के आपको जो है फाइनली सिलेक्शन ले लेना है। सो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसी ही और वीडियो प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।